नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है पाइथन के इस नए वीडियो में। और इसमें हम प्रैक्टिस करेंगे वीक वन GRPA की। और मैं आपको बता दूं कि वीक थ्री तक के हमने पीपीए GRPA सब कवर कर रखे हैं, लेकिन मई 2024 से थोड़ा पैटर्न GRPA का चेंज हो गया है। हुँ? और अभी जो है वो अलग क्वेश्चंस भी हैं, तो हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अभी जो आपको डैशबोर्ड में जो आपको कंसोल में रन करना है, वहाँ पे आपको कुछ भी इनपुट नहीं लेना है, वो एक फॉर्मेट दिया हुआ है। आपको क्या करना है वो भी स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि इस स्टेप में आपको ये आउटपुट चाहिए, आउटपुट आपको बस निकालना है, प्रिंट नहीं करवाना है, और वो उस बेस पे टेस्ट केसेस चेक होंगे। हम्म, लेकिन हम पाईचार्म पे प्रैक्टिस करेंगे। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूंगा क्या हो रहा है, और पाईचार्म पे आईडी जो है वो हम प्रिंट करा के देखेंगे कि हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, ओके। तो वीक वन के जो पहले GRPA है, इसमें जो हमें टास्क लिखा है solve the below task related to numbers. और बता दूं कि मेरी तबीयत थोड़ी आ, सही नहीं थी, जुकाम हो गया था, जिस वजह से वीडियो में डिले हुआ और आवाज़ थोड़ी आपको चेंज लग सकती है। फिलहाल हम चलते हैं। तो टास्क वन टू थ्री है, इसमें आपको नंबर्स पे जो है कुछ ऑपरेशंस करने हैं। टास्क वन टू थ्री है building up arithmetic expression. Four and five में आपको floating point arithmetic, floating point से रिलेटेड कुछ ऑपरेशन है। एंड सिक्स में आपको मॉडुलो और फ्लोर डिवीजन करने हैं। ठीक है, देखिए यहाँ इस तरीके से आपको टेम्पलेट लिखा होगा कि टेम्पलेट आपको क्या करना है। आउटपुट वन पे आपको कुछ करना है, जहाँ पे थ्री डॉट लिखा है वहाँ पे आपको लिखना है कोड, बाकी जगह नहीं लिखना है। ऊपर एक आपको जो हल्का सा शेडेड एरिया में इनपुट और अदर थिंग्स आपको लिखे होंगे कोड के बारे में, उसमें कुछ नहीं करना है। जो वर्किंग एरिया होगा उसमें इस तरह के सेंटेंस होंगे, जहाँ पे आपको थ्री डॉट लिखा है यहाँ पे आपको कोड लिखना है। हैशटैग लगा के जो है वो कमेंट आउट किया गया है, बताया गया है कि इस लाइन में आपको करना क्या है एक्चुअली में। तो जहाँ पे थ्री डॉट है वहीं पे आपको कोड लिखना है। ठीक है, और नीचे भी जो है प्रिंट कमांड या आउटपुट कमांड या कुछ ऐसा होगा शेडेड पोर्शन, वहाँ पे भी कुछ नहीं करना है आपको। बीच की जो बॉडी है इसमें कोड लिखना है, वहाँ भी उसमें भी जहाँ पे थ्री डॉट है वहाँ पे। ओके, तो मैं जो डैशबोर्ड में कोड है वहीं से कॉपी करूँगा पाई पाईचार्म पे और आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूँगा। ओके, तो आउटपुट वन में आपको सम निकालना है ए एंड बी का। आउटपुट टू में आपको twice the sum of A and B के सम का ट्वाइस करना है। आउटपुट थ्री में आपको एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना है between A and B, and output four में आपको एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना है between sum and product of A and B, मतलब ए ए प्लस बी और प्रोडक्ट यानी कि ए इंटू बी, इनके बीच का एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना है। ओके, लाइक दिस। फिर आपको जो है डिस्काउंटेड प्राइस निकालना है। आपको इनपुट वेरिएबल दिया हुआ है प्राइस इंटीगर में और डिस्काउंट प्राइस जो है आपको फ्लोट में दिया गया है, कितना परसेंट डिस्काउंट है, फिर वो आपको कैलकुलेट करके डिस्काउंटेड प्राइस निकालना है। राउंड द डिस्काउंटेड प्राइस आपको इंटीगर में उसको राउंड अप करना है। फिर आपको इनपुट वेरिएबल टोटल मिनट्स दिया हुआ है, इसको आपको आवर्स और मिनट में चेंज करना है, ठीक है। तो मैं वीडियो को यहाँ पे पॉज करके मैं कॉपी करता हूँ कोड डैशबोर्ड से और आपको फिर मैं ले चलता हूँ पाईचार्म पे। तो ये देखिए मैं ले आया हूँ कोड यहाँ पे। जो हैशटैग लगा हुआ है वो कमेंट आउट है, उसको हमारा जो है कोड रनर जो है वो उसको जो है इवेलुएट नहीं करेगा। जैसे sample input, note the values given in the prefix code grey will be changed by the auto, क्या लिखा है, ऑटो ऑटो ग्रेडर, ठीक है। देखिए ए की वैल्यू फाइव एंड बी की वैल्यू सिक्स दिया है, ये चेंज हो सकता है। प्राइस लिखा है और डिस्काउंट प्राइस, ये आपको वेरिएबल डिक्लेयर किया गया। आपको पता है कि दो वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए हमें कॉमा ला के डिक्लेयर कर सकते हैं। यहाँ पर जो एट्टी है वो प्राइस है, डिस्काउंट परसेंट जो है फाइव पॉइंट सेवन फाइव है, टोटल मिनट्स फोर सेवेंटी है। इतने सारे इनपुट आपको दिया हुआ है। E O E end of input, मतलब यहाँ के बाद जो है इनपुट खत्म हो गया, अब यहाँ पर आपको करना है। आउटपुट वन में आपको sum of A and B निकालना था, तो हमने सिंपल इंटीगर है A and B, A five है बी सिक्स या जो भी हो सकता है, तो हम आउटपुट वन को ए प्लस बी कर देंगे। आउटपुट टू में आपको twice the sum of A and B निकालना था, तो टू और ये एस्ट्रिक का जो मार्क होता है मल्टीप्लिकेशन के लिए जो होता है, और ब्रैकेट में ए प्लस बी ऐसे हम कर देंगे तो हमें सम का जो है ट्वाइस मिल जाएगा। आउटपुट थ्री में हमें एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना था ए एंड बी का, तो हम ए बी एस एप्स करके एक फंक्शन होता है जिसको हम यूज कर सकते हैं, जो एब्सोल्यूट डिफरेंस बताएगा, मतलब कि वैल्यू को पॉजिटिव में देगा, चाहे वो भले निगेटिव हो, ए माइनस बी का एब्सोल्यूट डिफरेंस। और आउटपुट फोर में हमको एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना था sum and product of A and B, तो हमने कर दिया एब्सोल्यूट ब्रैकेट, उसके अंदर फिर one by again bracket A plus B minus again bracket A into multiply B, और इसका जो डिफरेंस होगा उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू यहाँ से दे देगा, ठीक है। ओके, तो हम यहीं पर हम प्रिंट करके देख लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर हम इसको रन करें तो जो है कुछ हमें नहीं मिल रहा है। हम्म, तो एक बार हम यहाँ पर प्रिंट कमांड देते हैं, output one, output two, output three and output four. तो लिखिए, देखिए प्रिंट लिखना है आउटपुट वन, और इसी को हम कॉपी कर लेते हैं और चार बार यहीं पर हम, ओहो सॉरी सॉरी।
अब इसको हम चेंज कर देते हैं, output two, output three and output four. अब रन करते हैं तो देखिए हमें ए प्लस बी का सम मिला ग्यारह, उसके सम का डबल मिला ट्वेंटी टू। तो यहाँ पर सेकेंड लाइन में आउटपुट टू जो है वो ए प्लस बी का डबल कर दिया और आउटपुट थ्री में जो है एब्सोल्यूट डिफरेंस दे दिया फाइव और सिक्स का, और उनके फिर मल्टीप्लिकेशन और एडिशन का जो है एब्सोल्यूट डिफरेंस जो है आउटपुट फोर में, ठीक है। उसके बाद क्या था, हमें डिस्काउंटेड प्राइस निकालना था। तो डिस्काउंटेड प्राइस क्या होगा, हमें दिया हुआ है प्राइस इंटीगर में दिया है, डिस्काउंट प्राइस हमें फ्लोट में दिया है, कितना परसेंट डिस्काउंट है। तो price minus discount price divided hundred multiply price. तो जब भी हमें परसेंटेज काउंट करना होता है तो हम प्राइस में फाइव परसेंट का डिस्काउंट है तो price into five by hundred करते हैं। तो वही चीज़ यहाँ कैलकुलेट हो रही है, discount percent divided hundred multiply price हो रहा है और उसको हम प्राइस में से माइनस कर देंगे तो हमें डिस्काउंटेड प्राइस मिल जाएगा जो कि फ्लोट वैल्यू होगी। हम्म। उसके बाद क्या कर रहा है कि राउंड करना है उसको इंटीगर में, तो हम सिंपल जानते हैं अगर हम इंट लगा देते हैं तो हमें जो है इंटीगर वैल्यू मिल जाती है, बाकी लेफ्ट कर देता है ये फंक्शन। तो राउंडेड डिस्काउंटेड प्राइस जो हो जाएगा वो इंट लगा देंगे तो हमें इंटीगर मिल जाएगा। और यहाँ पर हम आप चाहें तो देख सकते हैं प्रिंट कमांड के साथ, पर प्रिंट लिखें, प्रिंट, और हमें पूरा लिखना होगा वेरिएबल का नाम राउंडेड हाँ डिस्काउंटेड प्राइस वेरिएबल सेलेक्ट किया आ रहा है, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया तो ये आ गया, ठीक है, ओके। फिर हम नेक्स्ट वाला भी देख लेते हैं, आवर्स एंड मिनट में जो चेंज करना है, हमें टोटल मिनट्स दिया हुआ है तो आवर्स हो जाएगा टोटल मिनट्स, और इसको फ्लोर डिवीजन बोलते हैं <clears throat> फ्लोर डिवीजन सिक्सटी, मतलब इसमें क्या होगा कि इसमें हमें कोशेंट आएगा, अगर सिक्सटी से डिवाइड करने पर जो कोशेंट आएगा वो आएगा आवर्स में, ठीक है। और मिनट में क्या होगा कि टोटल मिनट्स क्या होगा, जो हमें आवर्स आया अगर उसमें हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दें तो उतना मिनट्स हमने कन्वर्ट कर रखा है, टोटल मिनट से माइनस कर देंगे तो हमें मिनट्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी हम एक प्रिंट कमांड दे देते हैं, प्रिंट, ओहो प्रिंट, और हमें वेरिएबल लिखना है मिनट्स, एम आई मिनट्स, ठीक है। अब हम रन करते हैं तो देखो हमें क्या क्या मिला, हमें यहाँ तक मिला था, फिर ये डिस्काउंटेड प्राइस का राउंडेड ऑफ मिला हमें सेवेंटी फाइव, और हमें मिला मिनट्स में हमने प्रिंट कराया था तो फिफ्टी मिनट्स मिला। हमें अगर आवर्स भी प्रिंट कराना है तो हम यहाँ पर लिख दें आवर्स कॉमा मिनट, दोनों प्रिंट कराओ। देखें तो देखिए सेवन आवर्स फिफ्टी मिनट्स, ठीक है, ये होता है। तो ये था जी आर पी ए वन। अब आइए देखते हैं जी आर पी ए टू में क्या क्वेश्चंस हैं।
G R P two में कह रहे हैं solve all the below task related to relational and logical operators. This exercise gives you practice in building a Boolean expression. तो आउटपुट वन में हमें बूलियन एक्सप्रेशन मिलेगा true if a greater than और equal to five. Output two में हमें ट्रू चाहिए if a is divisible by five. Output three में हमें ट्रू चाहिए if a is odd number less than ten. Odd होना चाहिए और लेस देन टेन होना चाहिए। हम्म, तो कैसे करेंगे इवन ऑड के लिए? देखिए हम यहाँ पर ही बता देते हैं आपको, true if a is greater than और इक्वल टू फाइव। तो इसके लिए हम क्या लिखते हैं, a is greater than और इक्वल टू फाइव, तो ये ट्रू फॉल्स देगा है या नहीं। True if a is divisible by five, तो ए, ए है ना, तो इसके लिए हम जो कोड लिखेंगे तो हम a modulus five is equal to equal to zero, क्या ये ज़ीरो के बराबर है मॉडुलस फाइव? मतलब मॉडुलस कब लगाते हैं, जब उसका रिमाइंडर, अगर पाँच से डिविजिबल होगा तो रिमाइंडर आएगा जीरो होगा, तो ये ट्रू फॉल्स बताएगा। True if a is odd number less than ten, तो ऑड कैसे चेक करते हैं कि ए को अगर हम मॉडुलस टू करें, दो से डिवाइड करें, अगर इवन होगा तो रिमाइंडर जीरो आएगा, ऑड होगा तो रिमाइंडर वन आएगा। तो या तो हम लिख दें वन या फिर is not equal to zero, ये भी लिख सकते हैं। एंड हमें दूसरा कंडीशन भी लगा होगा less than ten, a is less than ten, तो ये यहाँ तक लिखना होगा। Output for a is an odd number within the range minus ten to ten, तो ऑड नंबर के लिए सेम वही वाला हम करेंगे। यहाँ पर हम a modulus two is not equal to zero ये भी लिख सकते हैं। हम्म, और <clears throat> एंड माइनस टेन से टेन के बीच में होना चाहिए, तो minus ten a and ten range ये होनी चाहिए, ऐसे लिख सकते हैं। आउटपुट फाइव में करा है true if a is an even number of digits but not more than ten digits, मतलब जो उसका डिजिट है वो इवन नंबर होना चाहिए बट दस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उस इंटीजर को हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देंगे। तो आउटपुट फाइव के लिए हम क्या करेंगे कि लेंथ ऑफ लेंथ फंक्शन लगाएंगे, string of a is modulus even होना चाहिए two is equal to equal to zero and not more than ten, same चीज़ होगी लेस देन टेन, ओके। और फिर यहाँ पर offer one is cheaper, true if offer one is strictly cheaper, तो दो ऑफर होंगे, उसमें हमें निकालना है कि ऑफर वन चीपर है तो ट्रू करेगा, अदरवाइज फॉल्स करेगा। तो ये सारे फंक्शन हमें करने हैं। आइए हम कोड को कॉपी करते हैं और पाईचार्म पे आपको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है।
ये कोड को हम ले आए हैं। यहाँ पे देखिए <clears throat> ए की वैल्यू फाइव लिखी है, प्राइस वन और डिस्काउंट है, प्राइस वन पे पचास है और डिस्काउंट परसेंटेज फोर है, प्राइस टू है सिक्सटी और डिस्काउंट परसेंट एट है। Assume discount is given in percentage, ठीक है। अब यहाँ पर ई ऑफ ई आई है, मतलब एंड ऑफ इनपुट। अब मैं आउटपुट में करना था कि true if A is greater than or equal to five, तो A is greater than or equal to five लिखेंगे तो हमें ट्रू देगा, अदरवाइज फॉल्स देगा। आउटपुट टू में हमें करना था कि फाइव से डिविजिबल है तो A modulus five is equal to equal to zero, ठीक है, ओके। आउटपुट थ्री में लिखा था कि वो ऑड नंबर और लेस देन टेन होना चाहिए, तो A modulus two is not equal to zero and A is less than ten, same चीज़ मैंने आपको बताया था। आउटपुट फोर में था ऑड और रेंज होनी चाहिए माइनस टेन से टेन के बीच में, तो यहाँ पर ऑड का हो गया एंड रेंज के लिए A is less than ten and A is greater than minus ten अलग अलग कर दिया, मैंने आपको एक ही लाइन में लिख के दिखाया था, तो ऐसे भी कर सकते हैं। आउटपुट फाइव देखिए जहाँ पर था क्वेश्चन क्या था, <clears throat> true if A has even number of digits but not more than ten. ये कैसे होगा, even number digit not more than ten, तो length of string of A, A को स्ट्रिंग बनाया, उसको length modulus two is equal to equal to zero, मतलब ये इवन हो गया length, and length of string of A is less than or equal to ten, then true देगा, digit and not more than ten. अब नॉट मोर देन टेन लिखा है तो इज इक्वल टू का भी साइन आएगा, ध्यान दीजिएगा टेन पे, ओके। अब ऑफर हमें कैलकुलेट करना है तो offer is price one cheaper, तो ये आएगा price one minus price one discount into discount one by hundred, तो ये आ जाएगा आपका प्राइस वन कंप्लीट कंपे कंप्यूट हो जाएगा and is less than price two, negative absolute value लेगा price two into discount two by hundred और ये आपको ट्रू देगा if price one is strictly cheaper होगा तो डिस्काउंट देगा, ठीक है। तो ये था जी आर पी ए टू। अब हम चलते हैं जी आर पी ए थ्री पे। जी आर पी ए थ्री कह रहा है कि solve all the below task related to indexing and slicing. Indexing and slicing पे बेस है। Keep in mind the concept of indexing and slicing will come again in later weeks list and tuples में, which are also sequence like string. The exercise gives you practice in different indexing and slicing. तो हमें यहाँ पर स्ट्रिंग पे जो है इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग करना है। हमें इनपुट दिया होगा, हमें आउटपुट इस तरह से लेना है। आउटपुट वन में हमें करना है get the third character of S. तो हमें uh, पता है कि स्ट्रिंग की जो इंडेक्सिंग uh, होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो वन टू थ्री। तो हमें थर्ड कैरेक्टर निकालना है एस का, तो हम क्या लिखेंगे, एस का सेकेंड, क्योंकि फर्स्ट सेकेंड थर्ड पे जी टू नंबर आएगा ये। Get the fourth last character of S, S का फोर्थ लास्ट निकालना है तो अगर हम पीछे से इंडेक्सिंग करें तो निगेटिव इंडेक्सिंग होती है minus one, minus two, minus three and minus four, तो हमें लास्ट फोर्थ निकालना है तो माइनस फोर, ठीक है। Get the first three character of S, first three निकालना है तो हम जीरो से स्टार्ट करेंगे और टू तक जाएंगे तो हम थ्री लिख सकते हैं, यानी कि जीरो लिखो या न लिखो ऐसे लिख सकते हैं, तो इसमें फर्स्ट थ्री आ जाएगा जीरो से लेके वन टू तक, ठीक है, क्योंकि लास्ट वाला नहीं लेता है नंबर, आपको पता है, तो हम थ्योरी में कवर कर चुके हैं। Get every second character of S, every second character लेना है शुरू से करके, तो start from zero to the end, और सेकेंड कैरेक्टर लेना है तो हम जो है इसमें जो ये यहाँ पर लिखते हैं स्टेप्स वो दो लिख देंगे, यानी कि फर्स्ट लेगा फिर एक छोड़ के दूसरा लेगा फिर एक छोड़ के दूसरा लेगा, लाइक दिस। यहाँ पर डबल कोलन लगेगा, ये स्टार्ट के लिए हो गया, एंड के लिए हो गया और ये स्टेप हो गया। Get the last three character of S, last three कैसे लेंगे, लास्ट थ्री कैसे होगा, minus one minus two minus one minus two and minus three, तो माइनस थ्री से शुरू करो एंड लास्ट के लिए हम कुछ नहीं ब्लैंक छोड़ देंगे। और get the reverse of S, reverse लिखने के लिए क्या करेंगे कि हम पीछे से स्टार्ट करो, आगे तक आओ और माइनस वन ऐसे लिखेंगे तो ये रिवर्स ऑर्डर में आ जाएगा। Get the term of the year as number from course code and get the year as two digit number from course code. तो हम यहाँ पर इनपुट में देखेंगे कोर्स कोड कैसे लिखा है, उससे हमें स्लाइस करके टर्म निकालना है और ईयर निकालना है, ठीक है। तो हम कोड को कॉपी करते हैं पाईचार्म पे और वहीं पर आपको एक्सप्लेन करेंगे आगे की प्रक्रिया। तो देखिए यहाँ पर हम <clears throat> ले आए हैं कोड को। हमें जो एस जो स्ट्रिंग दिया गया हुआ है हेलो पाइथन, ठीक है। कोर्स कोड हमारा है twenty four T two C S one zero zero two, twenty four हमारा ईयर है, टी टू हमारा टर्म टू है, C S one zero zero two जो है कोर्स आई डी है, ठीक है। समझ में आ गया। एंड ऑफ इनपुट। अब हमें आउटपुट वन में लिखना है get the third character of S, तो इसके लिए एस का टू लिखा गया, आउटपुट टू में एस का माइनस फोर लिखा गया, get the fourth last character, और get the first three character of S के लिए जीरो से लेकर थ्री तक लिखा गया तो जीरो वन टू आ जाएगा। <clears throat> आउटपुट फोर में क्या था गेट एवरी सेकेंड कैरेक्टर, तो जीरो से स्टार्ट होगा और एंड तक जाएगा टू स्टेप, यहाँ पर ज़ीरो मेंशन किया गया है, तो हम यहीं पे <clears throat> ये भी करके देखेंगे कि ज़ीरो लिखने पे आता है या ज़ीरो न लिखे तब भी आता है, हम इसको चेक करेंगे। तो हम आउटपुट वन टू थ्री फोर को प्रिंट कराते हैं, रुको।
आउटपुट फोर को ही प्रिंट कराते हैं, ठीक है। और <clears throat> आउटपुट वन भी ले लेते हैं, आउटपुट थ्री भी ले लिया, आउटपुट टू भी ले लिया, ठीक है। पहले हमने फोर प्रिंट कराया है, फोर एंड चलो रन कराते हैं। देखो फोर वन थ्री टू, तो फोर में क्या आया, H L O P H O. अच्छा, इसमें हेलो पाइथन से एच को लिया, फिर एल को लिया, फिर ओ को लिया, और फिर स्पेस भी एक करेक्टर काउंट किया है तो फिर पी को लिया, फिर एच को लिया, फिर ओ को लिया, H L O P H O, ठीक है। बाकी चीज़ें आप हैं तो हम ये चेक करेंगे आउटपुट फोर में कि अगर हम जीरो न लिखें तो भी यही आता है, H L O P H O, H L O P H O फिर आता है। देखो हमने जीरो हटा दिया, H L O P H O आता है, H L O P H O आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जीरो न भी लिखोगे तो भी वही आता है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था इसमें पीडीएफ में कि सेकंड कैरेक्टर के लिए कोलन कोलन टू, ठीक है। ये तो ये आपने देख लिया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट था आउटपुट फाइव में get the last three character of S, तो माइनस थ्री से लेके लास्ट तक, और रिवर्स ऑर्डर के लिए कोलन कोलन माइनस वन ये भी चलेगा। और कोर्स टर्म के लिए हमें क्या करना था, आ, को, कोर्स कोड जो लिखा है उसका थर्ड और उसको इंटीजर बनाना था। तो कोर्स कोड देखिए कैसे है, टर्म कौन सा है, कोर्स कोड है यहाँ पे ट्वेंटी फोर टी और टी के बाद टू, तो यहाँ पर टी टू जो बता रहा है टर्म टू है, तो टी के बाद जो है वो बता रहा है टर्म टू है, यानी कि फोर्थ पोजीशन पे। तो अगर हम इसकी इंडेक्सिंग करेंगे तो जीरो वन टू थ्री आएगा, ठीक है, जीरो से स्टार्ट करने पे। तो इसलिए यहाँ पे कोर्स कोड का थर्ड लिया गया और ईयर के लिए ज़ीरो से लेके टू तक, ज़ीरो ईयर के लिए ट्वेंटी फोर का मतलब ये ट्वेंटी फोर ईयर है, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, तो जीरो से लेके टू यानी जीरो वन, तो ये ट्वेंटी फोर ईयर आ जाएगा, ठीक है। तो होप आपको समझ में आ गया ये GRPA कोड। तो आगे चले नेक्स्ट वाले पे, फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है solve all the below task related to string concatenation, repetition and substring check in string. String पे और भी कई सारे फंक्शन है, कंकैटेनेशन, रिपीटिशन और सबस्ट्रिंग, हम इसको चेक करते हैं। <clears throat> जैसे आउटपुट वन और आउटपुट टू में हमें लाना है word join word one and word two with space in between. अगर हमें स्पेस देना है तो हम क्या करेंगे, वर्ड वन प्लस और स्ट्रिंग बनाएंगे, स्पेस को एक स्पेस को स्ट्रिंग बनाएंगे प्लस वर्ड टू, तो स्पेस आ जाएगा। Join first four letters of word one and last four letters of word two with a hyphen.
तो सेम स्ट्रिंग बना के हम करेंगे। तो यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें हैं कि हम चलते हैं कोड कॉपी करके वहीं पर समझते हैं पाईचार्म पे ही, ठीक है। तो हम कोड को लेके इधर आ गए हैं और इसमें वर्ड वन देखिए लिखा है विंग विंगार्डियम, वर्ड टू है लेवियोशा एंड वर्ड थ्री है सिल्वर और सेंटेंस है learning Python is fun. Okay, और एन वन एक इंटीगर है छः और एन टू है फोर। हम्म, तो आइए आगे क्या है, आउटपुट वन में हमें वर्ड वन में स्पेस के साथ वर्ड टू को लिखना है, तो वर्ड वन और स्पेस वर्ड टू। आउटपुट टू में हमें वर्ड वन में लेना है string join first four letters of word one and last four letters of word two. तो फर्स्ट फोर के लिए वर्ड वन का जो है स्लाइसिंग करेंगे जीरो से लेके फोर, तो जीरो वन टू थ्री इसमें आएगा और with hyphen mark, hyphen mark के साथ, विद हाइफन लिखा है ना, तो हाइफन मार्क लगाएंगे बीच में स्ट्रिंग बना के, प्लस वर्ड टू का लिखा है कि लास्ट फोर, यानी कि माइनस फोर से लास्ट तक। और आउटपुट थ्री है, वर्ड थ्री के साथ स्पेस देना है, join the word three and N one with a space in between. अच्छा, एन वन को वर्ड थ्री के साथ ज्वाइन करना है स्पेस के साथ, तो स्पेस दिया और एन वन को हम जो कि एक इंटीगर है उसको स्ट्रिंग बना देंगे तो हम ऐड कर पाएंगे। आउटपुट फोर में लिखा है कि जस्ट द हाइफन मार्क को रिपीटेड फिफ्टी टाइम्स रिपीट करना है। आउटपुट फोर में हाइफन को हमने स्ट्रिंग बनाया और उसको मल्टीप्लाई फिफ्टी कर देंगे तो फिफ्टी टाइम्स वो रिपीट हो जाएगा। आउटपुट फाइव में करना है कि just the hyphen repeated N two times, N two हमारा इंटीगर है तो हाइफन को मल्टीप्लाई एन टू कर देंगे। आउटपुट सिक्स में स्ट्रिंग एन वन को करना है repeat the number N one N two time, तो एन वन को हमने स्ट्रिंग बना दिया और मल्टीप्लाई एन टू कर देंगे तो एन वन को एन टू टाइम वो रिपीट कर देगा। फिर कहा आर ऑल वर्ड्स इक्वल, ये हमें चेक करना है सभी वर्ड्स इक्वल हैं, तो हम वर्ड वन के लेंथ को इक्वेट करेंगे is equal to equal to length of word two and length of word two is equal to equal to length of word three. ये बुलियन वैल्यू ट्रू देगा if they three words are equal होंगे तो ट्रू देगा, अदरवाइज फॉल्स देगा। फिर कह रहा है कि each word one comes before other two, तो ये क्या होगा कि word one is less than word two and word one is less than word three, ये ट्रू देगा अगर word one comes before word two and word three. <clears throat> तो कैसे इसमें कम्स बिफोर आता है, सीनियरिटी चेक होती है, आपको पता है कि पहले फर्स्ट लेटर को इवेलुएट करते हैं, अगर <clears throat> उनकी पोजीशन अल्फ़ाबेट में कौन सी पहले है वो पहले होगा, जो बाद में होगी वो बाद में होगा, अगर दोनों इक्वल है तो हम नेक्स्ट अल्फ़ाबेट पे जाते हैं इस तरीके से। ओके, फिर has H word one find H is not equal to minus one, bool देगा value true if word one has the letter H. <clears throat> तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो हम इक्वल टू माइनस वन का साइन लगाते हैं तो इक्वल टू के बाद अगर जीरो लिखा है इसका मतलब कंप्यूटर के लिए फॉल्स होता है, और ज़ीरो के अलावा कोई भी वैल्यू लिखी है माइनस में या प्लस में वो यस होता है, मतलब ट्रू होता है। <clears throat> तो कह रहा है कि वर्ड वन फाइंड एच, मतलब फाइंड एच करेगा is not equal to minus one, मतलब कि अगर उसमें एच है तो माइनस वन का मतलब ट्रू, जीरो का मतलब फॉल्स होता है, तो ट्रू के बराबर नहीं है। Word one find H is not equal to minus one. तो इसका मतलब ये हुआ कि is equal to equal to minus one का उल्टा, ठीक है, तो माइनस वन का मतलब ट्रू होता है तो उसका उल्टा फॉल्स। तो वर्ड वन फाइंड एच क्या फॉल्स है, तो ट्रू करेगा if has the letter H, अगर लेटर एच है तो ट्रू होगा, अदरवाइज फॉल्स होगा। तो यहाँ पर है इंड्स विद ए वर्ड्स का minus one is equal to capital A small A है, then true if the words one end with A और capital A small A. Has the word Python, जो सेंटेंस है उसमें पाइथन है तो boolean sentence dot find Python is not equal to minus one, ये आपको देगा। इस तरह का आप कोड याद कर लीजिए कि यहाँ पर is not equal to minus one का मतलब होता है कि true if the sentence has this word. अगर हम फाइंड लगाते हैं किसी भी स्ट्रिंग में या सेंटेंस में और फाइंड के अंदर करके कोई स्ट्रिंग देते हैं फाइंड आउट करने के लिए और is not equal to minus one या कोई भी पॉजिटिव लगाएंगे वैल्यू आप, तो वो ट्रू देगा अगर वो उसमें है तो, अदरवाइज फॉल्स देगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे आउटपुट प्रिंट करा के देख लेते हैं। हम्म, तो आउटपुट तो शुरू में है, यहाँ पे सिक्स तक है, तो हम यहाँ पर आउटपुट प्रिंट कराते हैं। Print output one, print output two, print output three, print output four, print output five, print output six. ठीक है, तो इतना हम प्रिंट कराते हैं, देखो क्या क्या आया। पहले वाले में आउटपुट में हमें <clears throat> वर्ड वन को ज्वाइन करना था स्पेस के साथ में, तो ये आया विंग्रेडियम लेवियोसा। दूसरे में हमें करना था इसका शुरू के थ्री कैरेक्टर और इसके लास्ट के चार कैरेक्टर लेकर के हाइफन के साथ जो है ये करना था।
हाइफन के साथ ऐड करना था, तो ये हो गया विंग और योशा। और <clears throat> थ्री में करना था, वर्ड थ्री में एन वन को लिखना था यानी सिल्वर के साथ सिक्स, और आउटपुट <clears throat> फोर में हाइफन को फिफ्टी टाइम्स करना था, तो ये हो गया। आउटपुट सिक्स में एन वन को एन टू टाइम्स करना था, तो ये एन वन है सिक्स है, तो इसको एन टू यानी कि फोर टाइम किया है। ओके, तो ये आउटपुट सिक्स आउटपुट हो गए। अब हमें यहाँ पर are all words equal is equal to length of words, ये तो ट्रू एंड फॉल्स दे देगा। हमें चेक क्या करना था, uh, हम्म, तो बहुत बड़ा वेरिएबल का नाम है, हम चेक करने के लिए वेरिएबल का नाम शॉर्ट में लिख लेते हैं, हम्म, ताकि हम प्रिंट करा के चेक कर पाएँ, या हम आ, इसके आगे ही प्रिंट कमांड लगा देते हैं। ठीक है, चलो प्रिंट कमांड इसके आगे ही लगा देते हैं, प्रिंट, बट इसका जो क्लोजिंग ब्रैकेट है उसको लगाओ यहाँ पे, ओके, और यहाँ पे भी लिखो प्रिंट, लेकिन इसका क्लोजिंग ब्रैकेट जो है लगेगा यहाँ पे। नेक्स्ट वाले में प्रिंट, लेकिन क्लोजिंग ब्रैकेट लगेगा यहाँ पे, और यहाँ पे भी हम लिखते हैं प्रिंट, और यहाँ पे भी हम लिखते हैं प्रिंट। आओ देखते हैं दिक्कत हुआ। इसके बाद इसने प्रिंट वाले कमांड में जो है एरर दे दिया। क्यों एरर दे दिया? क्या प्रिंट करना है? ये तो पूरा हम्म, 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 ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। ठीक है, तो हमें इसको ऐसा करना है कि इसको हमें शॉर्ट में बनाना होगा। इसका इतना बड़ा लिखने से अच्छा है हम शॉर्ट में इसका बना लेते हैं ए आर ई वेरिएबल, और यहाँ पे लिख देते हैं print A R E, A R E. अब देखें तो देखिए फॉल्स दिया है। ठीक है, उसी तरीके से हम इस वाले में एक में आपको चेक कर लेते हैं। इसमें हैज़ एच है ना, तो हैज़ एच और ends with has the word Python, तो इसमें हम इसको वेरिएबल को नाम छोटा कर लेते हैं ताकि हम इतना ना लिखना पड़े हैज़, और हम प्रिंट हैज़ कर लेते हैं।
ओके, तो अब रन करके देखो ये ट्रू आ रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो इस सेंटेंस है उसमें है, देखो लर्निंग पाइथन इज फन। तो इस तरीके से आप प्रिंट करा करके अपना चेक कर सकते हैं क्या आउटपुट आ रहा है, ठीक है। तो होप ये आपको कोड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट कोड पे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या करा है, गेट एज इंटीगर में date of birth string format ये होगा D D M M Y Y and weight जो कि फ्लोट में होगा from the standard input and print the tenth month, fifth birthday and last birthday formatted as day month year. Do not include the preceding zero for single digit number, separated by comma and a space single line and print the weight readable. Weight readable का मतलब होता है कि स्ट्रिंग फॉर्मेटेड एज पचपन के जी दो सौ ग्राम, जैसे वेट फ्लोट में लिखा होगा fifty five point two zero, तो उसको हमें फिफ्टी फाइव के स्पेस के जी स्पेस टू हंड्रेड स्पेस ग्राम्स ऐसे लिखना है। हम्म। करें note while formatting dates you may have to convert back integer to string using the type conversion. There is something called a f string or formatted string and that will help us format things by automatically doing type conversion. यहाँ पर आपको हेल्प के लिए चीज़ें लिखी हैं और यहाँ पर भी हिंट आपको कुछ दिया है, ये आप देख सकते हो। ये आपको दिया किस लिए है hint, hint for tenth month. अगर हमें डेट ऑफ बर्थ से टेंथ मंथ निकालना है तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो जैसे अगर आप मंथ को इंटीगर में कन्वर्ट करते हैं तो अगर आप उसमें टेन ऐड करेंगे तो हो सकता है ट्वेल्व के बाद चला जाए, जो कि इस तरह के क्वेश्चन हम कर चुके हैं। हम्म। टेन प्लस मान लेते हैं फाइव करते हैं तो ये फिफ्टीन आ जाता है। तो हमें फिफ्टींथ मंथ नहीं चाहिए, हमें दिसंबर बारह का होता है, उसके बाद फिर से जनवरी से स्टार्ट हो। तो इसके लिए यहाँ पे हिंट आपको दिया है कि क्या यूज करना है। तो इसमें आपको मॉडुलस ऑपरेटर यूज करना होगा। मॉडुलस ट्वेल्व करेंगे मतलब बारह से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आ रहा है, तो वो होगा मंथ। हम्म, तो देखिए कैसे यूज किया गया है कि things of month all like all position and number line that start at zero instead of one because modulo cycles from zero to n minus one तक चलती है। तो जनवरी इज जीरो है, फरवरी is one and so on. When you subtract one from a month, you are basically shifting it to this zero based system. For example, if you are start a month, uh, ten यानी अक्टूबर पे, देन सब्सट्रैक्टिंग वन हो जाएगा नाइन, ठीक है। ओके, तो जीरो बेस्ड पे आ गया नाइन। तो modulo operation helps to wrap around when you go past December, so thirteen becomes one जनवरी हो जाएगा। हम्म। तो modulo operation works naturally with zero based number. For example twenty four modulo twelve करेंगे तो जीरो आता है, इसका मतलब वो फिर से जनवरी पे आ गया, means it wraps around to the string starting point January. Adding one back, पहले मैं एक माइनस करके उसका मॉडुलस निकालेंगे, फिर उसमें वन ऐड कर देंगे बाद में। After using the modulo operation you add one back to shift to the regular month numbering system. This makes sure that months are in the range of one to twelve. ठीक है, तो आइए देखते हैं कैसे होता है ऐड दिस मंथ। जैसे यहाँ पर दस अक्टूबर और में हमें पंद्रह महीना ऐड करना था, तो टेन एंड फिफ्टीन जो है पच्चीस हो जाता है। तो ऐसे नहीं करना है हमें, टेन और फिफ्टीन करके पच्चीस हो रहा है, तो पच्चीस में से एक घटा दो यानी चौबीस हो गया, फिर चौबीस मॉडुलो ट्वेल्व जो हो गया वो ज़ीरो हो गया। This mean it wraps around the start of the year, और फिर जीरो में वन जोड़ के ये हो जाएगा जनवरी। ठीक है, तो इस तरीके से होगा। तो since you added enough month to go into the next year you need to account for that. तो अब हमें जो है ईयर भी कैलकुलेट करना है, calculate how many full years you have added. तो पच्चीस में से एक माइनस है चौबीस को अगर हम फ्लोर डिवीजन ट्वेल्व से करें तो ये दो बार जाता है, यानी कि दो साल ऐड हो गया। तो if you started in twenty twenty two then दो साल ऐड करने पे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर हो जाएगा। सो fifteen, fifteen months from October बाईस से जनवरी ट्वेंटी फोर हो जाएगा। इस तरीके से करना है, समझ आई बात? पहले मंथ का कन्वर्जन करना है, मंथ क्या होगा, उसके बाद जितने मंथ हम शिफ्ट किए हैं उसमें ईयर में कन्वर्ट करके उसमें ऐड कर देंगे, ताकि हमें पता चल जाएगा कि ईयर कितना हो गया पास। और मंथ को क्या करना है, जैसे अक्टूबर टेन है तो और इसमें हमें पंद्रह मंथ का बात करना है तो टेन प्लस फिफ्टीन कर दो, पच्चीस आ जाता है, पच्चीस में से एक घटा दो, चौबीस हो गया, उसका मॉडुलो ट्वेल्व कर दो, तो अब ये जो आता है इसमें प्लस वन कर दो, वही मंथ होगा। ठीक है, तो ये तरीका हिंट आपको दिया हुआ है, इसी का यूज करके आपको कोड लिखना है। मैं कोड को कॉपी करके पाईचार्म पे चलता हूँ। ओके ओके, तो देखिए यहाँ पर <clears throat> हमें क्या दिया है, मैंने कोड लेके आ गया हूँ। यहाँ पे यहाँ पे हमें एज दिया है जो कि इंटीजर वैल्यू है इनपुट में, डेट ऑफ बर्थ दिया है जो कि इनपुट होगा, स्ट्रिंग में होगा, D D M M Y Y format में, और हमें इसमें से डे, मंथ और ईयर निकालना है। तो डे कैसे निकलेगा, डेट ऑफ बर्थ की हम स्लाइसिंग करेंगे जीरो से लेके दो तक, और इसकी हम स्लाइसिंग कर रहे हैं, ये जो D D M M Y Y Y है, ठीक है। और डेट ऑफ बर्थ में हमारा जो मंथ होगा वो कहाँ से कहाँ होगा, zero one two three, three से लेके फोर यानी कि फाइव तक लिखेंगे, और यहाँ पर इंटीजर में सिक्स से लेके लास्ट तक वो ईयर होगा। तो हम यहीं पर हम प्रिंट करा के एक बार देख लेते हैं। <clears throat> प्रिंट हमें कराना है day comma month comma year, ठीक है। तो यहाँ पर हम रन कमांड दे दिए। अभी हमें देना होगा <clears throat> एज और डेट ऑफ बर्थ, दो इनपुट हमें देना होगा। तो हमने एज लिख दिया, मान लेते हैं six years, and date of birth को हमें स्ट्रिंग में देना है D D M M Y for इसमें ट्वेंटी फाइव, एंड nine and month में एम एम लिखना है तो एम एम में हमें ज़ीरो डालना पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। मंथ में ज़ीरो नाइन लिखना पड़ेगा और ईयर है वाई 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 है, यानी ईयर हो गया <clears throat> ट्वेंटी, ट्वेंटी होगा नहीं, ईयर हम लिखते हैं नाइनटीन, ठीक है। तो देखिए क्या आ गया, डे है पच्चीस, मंथ है नाइन और ईयर हो गया नाइनटीन। अगर हम यहाँ पे इनपुट में <clears throat> इनपुट में फिर से अगर हम देते हैं, ठीक है, इनपुट में अगर हम फिर से नाइन देते हैं, मान लेते हैं एज हमारा हो गया फाइव और ट्वेंटी फाइव नाइन <clears throat> और ट्वेंटी देते हैं, तो देखिए <clears throat> वैल्यू आ, आ गया, प्रॉब्लम आ गया ना, डे मंथ और ईयर में यहाँ पे जो है प्रॉब्लम आ गया, क्योंकि उसको हमें इंटीजर में कन्वर्ट करना है, जो भी हम स्लाइसिंग करें उसको इंटीजर में कन्वर्ट करना है। और यहाँ पे क्या लिख रहा है कि नाइन और स्लैश आ रहा है, इसलिए हमें मंथ को जीरो करके लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या करना है, फिफ्थ बर्थडे, फिफ्थ बर्थडे के लिए कैसे निकालेंगे, डे हमारा सेम हो जाएगा स्ट्रिंग में, उसके साथ हाइफन लगाएंगे, मंथ हमारा सेम हो जाएगा, उसके साथ हाइफन लगाएंगे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके, और ईयर में हम क्या करेंगे, फिफ्थ बर्थडे है तो फाइव जोड़ देंगे, उसको स्ट्रिंग बना देंगे तो फिफ्थ बर्थडे आ जाएगा, ठीक है। ओके, लास्ट बर्थडे कैसे होगा, डे हम जोड़ेंगे, मंथ जोड़ेंगे, बीच में हम हाइफन लगा रहे हैं, हाइफन नहीं है स्लैश है, और इसका स्ट्रिंग बना करके, और ईयर में हमको उसकी एज जोड़ देंगे तो हमें लास्ट बर्थडे मिल जाएगा। ये सब सिंपल है। नेक्स्ट देखिए जो टेंथ मंथ कैलकुलेट करना था वो कैसे है। डे को हमने स्ट्रिंग बनाया, स्लैश लगाया, फिर हमें मंथ कैलकुलेट करना है, तो हमने कहा था मंथ में जब टेंथ मंथ है तो मंथ में टेन जोड़ो, फिर माइनस वन कर दो, फिर मॉडुलस लगा दो और फिर प्लस वन कर दो, तो उतना मंथ हो गया और उसको स्ट्रिंग बना दिया। फिर स्लैश जोड़ा, फिर ईयर में हमें क्या करेंगे, ईयर में प्लस करेंगे, मंथ में वही सेम चीज़, टेन माइनस करो और टेन प्लस करो, वन माइनस करो, मॉडुलस ट्वेल्व, नहीं मॉडुलस नहीं, फ्लोर डिवीजन ट्वेल्व, तो फ्लोर डिवीजन ट्वेल्व करने से कितने ईयर पास हुए वो हमें आ जाएंगे, तो ईयर में हम ऐड कर देंगे। हम्म ओके, और प्रिंट करना है टेंथ मंथ और कामा के साथ फिर फिफ्थ बर्थडे और कामा के साथ लास्ट बर्थडे, ठीक है। ओके, वेट हमको देगा, फ्लोट में इनपुट देगा वेट, और फिर हमें उसको रीडेबल फॉर्मेट में बनाना है, तो हम जो है उसको इंटीगर में कन्वर्ट कर देंगे तो सिर्फ इंटीगर पार्ट लेगा, उसको फिर स्ट्रिंग बना दिए तो हम उसमें प्लस कर सकते हैं, स्पेस प्लस किया हमने, फिर प्लस किया हमने केजी, फिर प्लस किया हमने स्पेस, फिर हमने स्ट्रिंग बनाया, किसको, पहले इंटीगर बनाया, वेट को मॉडुलस वन किया। मॉडुलस वन करने से क्या होगा कि जो रिमाइंडर है वन डिवाइड करने पर आ जाएगा। जैसे अगर 45.60 केजी है तो हम वन से डिवाइड करेंगे तो 45 तो डिवाइड हो जाएगा, लेकिन रिमाइंडर आ जाएगा 0.60, उसको हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर उसको इंटीगर बना देंगे और फिर उसको स्ट्रिंग बना देंगे, तो इस हिसाब से वो हमारा ग्राम में आ जाएगा, फिर प्लस स्पेस प्लस ग्राम।
तो प्रिंट करना है वेट रीडेबल। तो चलो हम यहाँ पे देख के कर लेते हैं हमें क्या क्या इनपुट देना होगा। हमें एज और डेट ऑफ बर्थ हमें इनपुट देना होगा। तो फिर से रन करते हैं। एज हम लिखते हैं फाइव और डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं twenty two and zero five and fifteen. और देखिए इसमें आ गया डे पाँच, मंथ डे बाईस और मंथ पाँच और ईयर फिफ्टीन। और इसके बाद आ गया जो है फिफ्थ बर्थडे इसका होगा। क्या कराना है प्रिंट में, आ, सुनो प्रिंट में करना है, क्या करना है प्रिंट में, टेंथ मंथ। तो टेंथ मंथ क्या होगा, बाईस मार्च सोलह, टेंथ मंथ हो गया, दस महीने के बाद बाईस मार्च सोलह होगा। और फिर उसके बाद फिफ्थ बर्थडे होगा बाईस पाँच बीस को, और फिर लास्ट बर्थडे उसका बाईस पाँच बीस को ही है, जो पाँच साल का है तो वही होगा लास्ट बर्थडे। और फिर हमें इसमें वेट अब देना है, तो वेट हम देते हैं forty five point sixty eight ये। तो अब क्या आ गया, देखो forty five K G and six seventy nine grams आ गया। सिक्स सेवेंटी नाइन ग्राम्स कैसे आ गया, सिक्स सेवेंटी नाइन ग्राम्स आ गया, क्योंकि वन से मॉडुलस डिवीजन किया गया है, ठीक है, और थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके किया गया तो सिक्स छः सौ अस्सी ग्राम के यहाँ पर सिक्स सेवेंटी नाइन ग्राम्स आ रहा है। ओके, तो इसमें ठीक है, तो हो गया लगभग ये आपका रेंज में होती है वैल्यू, तो ये आपका एक्सेप्ट कर लेगा। तो इस तरीके से कोड होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पाँच के पाँचों कोड वीक वन के डिस्कस किए। होप ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर यह मेरी कोशिश आपको सही लगती है तो आप वीडियो को लाइक करें और अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। Thank you.